हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल English Rahasya में आप सभी का स्वागत है और आज हम पढ़ने जा रहे हैं FUTURE PERFECT TENSE। तो आइए जान लेते हैं इनकी पहचान। जब भविष्य में एक कार्य दूसरे कार्य से पहले समाप्त हो जाए, एक बात। जब भविष्य में एक कार्य दूसरे कार्य से पहले समाप्त हो जाए। दूसरी बात, इन वाक्यों के अंत में चुका होगा, चुके होंगे, चुकी होगी आदि शब्द भी आते हैं। इनकी हेल्पिंग वर्ब्स बिल्कुल वैसे ही जैसा कि अब तक हम फ्यूचर में देखते आ रहे हैं। दो शैल हैव और विल हैव. जैसे फ्यूचर इंडेफिनिट में शैल और विल थी, ऐसे यहाँ यहाँ क्योंकि परफेक्ट है तो शैल हैव और विल हैव, और इसी तरह से आई वी के साथ शैल हैव और बाकी सब he she it you they, मतलब कहा जा सकता है कि आई वी को छोड़ करके बाकी सब के साथ विल हैव का यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं अफर्मेटिव का क्या स्ट्रक्चर होता है। तो स्ट्रक्चर हमारा सभी में एक ही जैसा है, subject plus helping verb plus main verb की third form plus object plus other word. आप देख रहे होंगे कि हमारा जो एक जनरल स्ट्रक्चर चलता है, स्ट्रक्चर चलता है वो सभी में यही होता है, बस अंतर जो आता है हमारी हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब्स का ही आता है अधिकांशतः। तो हम एग्जाम्पल लेंगे अफर्मेटिव में, मुकेश कल तक अपना काम कर चुका होगा। तो आप ध्यान रखेंगे कि जो हमारा FUTURE PERFECT TENSE होता है उसमें हम तक के लिए बाय का यूज़ करेंगे। तो यहाँ भी Mukesh will have completed his work by tomorrow, कल तक बाय टुमारो। ऐसे ही अगर तक आता है तो आप बाय का यूज़ करेंगे। एक बार फिर से देख लेंगे, मुकेश कल तक अपना काम कर चुका होगा, Mukesh will have completed his work by tomorrow. Next example, तुम्हें ये सूचना पहले ही मिल चुकी होगी, you will have already got this information. यदि होता कि आ, मैं अपना काम कर चुका होऊँगा तो I shall have done my work. एक बात ध्यान देने वाली कि अगर हमारा आई वी है तो शैल हैव, बाकी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म सभी मिलेंगे, और यदि आई और वी नहीं है तो बाकी सब कर्ताओं के साथ हम विल हैव का यूज़ करेंगे और मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म सभी के साथ होगी। अब चलिए देख लेते हैं कि हमारा जितना भी परफेक्ट टेंस है उसमें हमारे सामने ऐसी भी कंडीशन आई है जहाँ टू क्लॉजेज देखने को मिलती हैं। तो यहाँ भी हमारे सामने ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें टू क्लॉजेज मतलब कॉम्प्लेक्स सेंटेंस देखने को मिलता है। तो देखिए ऐसी कंडीशन में हम, हम हमारा जो स्ट्रक्चर होगा वो क्या होगा, राम के आने से पहले सीता अपना कार्य कर चुकी होगी।
तो यहाँ सिंपली आपको क्या करना है कि जो काम पहले हो गया है उसको पहले रखेंगे। पहले रखेंगे और फ्यूचर परफेक्ट में बनाएँगे, will have shall have का प्रयोग करेंगे, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करेंगे। तो जैसा हमारा एग्जाम्पल कहता है, Sita will have done her work before Ram comes. आप यहाँ देख रहे हैं कि इस सेंटेंस को हमने तीन भागों में डिवाइड किया है। पहला है Sita will have done her work, तो ये हमारा फ्यूचर परफेक्ट है जिसमें आप देखते हैं सीता हमारा सब्जेक्ट है, अकॉर्डिंग सीता के हम will have का यूज़ कर रहे हैं, मेन वर्ब की third form done, her work object, उसके बाद हम प्लस बिफोर ले रहे हैं। फिर हमारी नेक्स्ट जो क्लॉज शुरू हो रही है उसमें हम देखते हैं बिफोर राम कम्स, यहाँ पर हम देखते हैं कि इसको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में कर रहे हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट मतलब जितने भी रूल्स प्रेजेंट इंडेफिनिट के होते हैं वो सारे यहाँ पर लागू होंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं राम कम्स, तो हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंस में सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या एस लगाते हैं, तो यहाँ भी हम राम कम्स ले रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा कि अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आपको यहाँ वर्ब का विशेष ध्यान देना होगा। चलिए, ये आप समझ ही चुके हैं कि यहाँ क्या स्ट्रक्चर होगा। नोट भी मैंने आपको बता दिया है कि जो पहले काम होगा उसे फ्यूचर परफेक्ट में और जो काम बाद में होगा उसे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनाएंगे। तो आइए अब हम देखते हैं कि हमारा नेगेटिव का स्ट्रक्चर क्या होगा। तो पहले एग्जाम्पल ले लेते हैं, वर्षा होने से पहले हम स्कूल नहीं पहुंच चुके होंगे। We shall not have reached school before it rains. वर्षा होने से पहले हम स्कूल नहीं पहुंच चुके होंगे। We shall not have reached school before it rains. तो स्ट्रक्चर देख लेते हैं, subject plus will, shall plus not plus have plus main verb की third form plus object plus other words plus before plus subject plus main verb की first form plus object plus other words. ये तो रहा हमारा नेगेटिव। अब चलिए इंटरोगेटिव, और इंटरोगेटिव में टाइप वन का स्ट्रक्चर हमारा क्या होगा वो कुछ इस प्रकार है, will shall plus subject plus have plus main verb की third form plus object plus other words plus before plus subject plus main verb की first form plus object plus other words. Example लेते हैं, क्या वह सूर्य उदय होने से पहले तैयार हो चुके होंगे? क्या वे सूर्य उदय होने से पहले तैयार हो चुके होंगे? Will they have got ready before the sun rises. तो यहाँ जो हमारा काम पहले है उसको हम फ्यूचर परफेक्ट में लेते हुए जो हमारा will shall है उसको बाहर लेंगे, then सब्जेक्ट है, उसके बाद हैव. हम देख चुके हैं कि अगर हमारी हेल्पिंग वर्ब में टू वर्ड्स हैं तो उसका जो वन हाफ पार्ट है हम वो पहले लेते हैं और जो दूसरा पार्ट है वो सब्जेक्ट के बाद में लेते हैं। तो बिल्कुल वही चीज़ हम यहाँ करेंगे। Will they have got ready before the sun rises. क्या वह सूर्य उदय होने से पहले, क्या वे सूर्य उदय होने से पहले तैयार नहीं हो चुके होंगे? Will they have not got ready before the sun rises. Will they have not got ready before the sun rises. Will shall plus subject plus not plus have plus main verb की third form plus object plus other words plus before plus subject plus main verb की first form plus object plus other words. वही चीज़ ध्यान रखेंगे कि जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में लेंगे तो अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर का है तो एस ई एस वर्ब की फॉर्म में जोड़ेंगे, नहीं तो नहीं हम जोड़ेंगे। तो इस बात का ध्यान रहे, मतलब सारे जो रूल्स हैं हमारे वो प्रेजेंट इंडेफिनिट के लगेंगे। तो मैं समझती हूँ यहाँ तक आपको जो हमारा ये कंटेंट है कंटेंट है वो बिल्कुल पूरी तरह से आपको क्लियर है। अब हम टाइप टू पे आते हैं इंटरोगेटिव के, जिसका स्ट्रक्चर कुछ स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार होगा। Question word plus will plus will और shall plus subject plus have plus main verb की third form plus object plus other words plus before plus subject plus main verb की first form plus object plus other words. तुम्हारे जाने से पहले गीत कौन गा चुका होगा? तुम्हारे जाने से पहले गीत कौन गा चुका होगा? तो सबसे पहले कौन को हम बाहर लेंगे। Who will have sung a song before you go. Who will have sung a song before you go. तो that's clear to you. Next example देखते हैं। तुम्हारे नोटिस छोड़ने से पहले वे पत्र क्यों नहीं लिख चुकी होगी? Why will she not written a letter before you leave a notice? Why will she not written a letter before you leave a notice? इसका एग्जाम्पल स्ट्रक्चर, इस एग्जाम्पल का question word plus will shall plus subject plus not plus have plus main verb की third form plus object plus other words plus before plus subject plus main verb की first form plus object plus other words. Let's play with the sentence. तो देखिए, जैसा कि हम आज तक अपनी पिछली वीडियोस में करते आए हैं, तो यहाँ भी आपके सामने एक सेंटेंस है जिसको आप सिक्स स्ट्रक्चर में रखेंगे। वह छः बजे तक अपना पाठ याद कर चुकी होगी। She will have learn her lesson by six o'clock. वह छः बजे तक अपना पाठ याद नहीं कर चुकी होगी। She will not have learn her lesson by six o'clock. क्या वह छः बजे तक अपना पाठ याद कर चुकी होगी? Will she have learn her lesson by six o'clock. क्या वह छः बजे तक अपना पाठ याद नहीं कर चुकी होगी? Will she not have learn her lesson by six o'clock. वह छः बजे तक अपना पाठ याद क्यों कर चुकी होगी? Why will she have learn her lesson by six o'clock? वह छः बजे तक अपना पाठ याद क्यों नहीं कर चुकी होगी? Why will she not have learned her lesson by six o'clock? Now your exercise for practice before you. सूर्योदय से पहले किसान खेत जोत चुके होंगे। घंटी बजने से पहले विद्यार्थी अपनी कक्षा में नहीं पहुँच चुके होंगे। सीता पाँच बजे से पहले अपना पाठ याद कर चुकी होगी। प्रधानाचार्य के आने से पहले कक्षा अध्यापक कक्षा में प्रवेश कर चुके होंगे। क्या वर्षा होने से पहले तुम अपने घर पहुँच चुके होंगे? तुम्हारे झूठ बोलने से पहले वह समझ चुका होगा। हमारे घर छोड़ने से पहले पिताजी उन्हें चेतावनी दे चुके होंगे। तुम्हारे कहने से पहले पत्र कौन डाल चुका होगा? तुम्हारे दरवाज़ा खोलने से पहले उसकी बहन कमरे में प्रवेश क्यों नहीं कर चुकी होगी? उसके पिंजरा खोलने से पहले पक्षी उड़ चुके होंगे। Thanks for watching. Like, share and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon for the notifications of our new videos.